हेलो एवरीवन, क्या हालचाल बच्चों? आपके लिए हम फिर से आयुष की काउंसलिंग के ऊपर जो नोटिस आई है AACCC की साइट पे, उसी के शेड्यूल को हम आपको एक बार फिर से याद दिलाना चाहते हैं। तो बच्चों, इंपॉर्टेंट ये है कि जैसा कि आपको पता है कि आपका फर्स्ट राउंड ओवर हो चुका है, अब आने वाली है सेकेंड राउंड की बारी, है ना। लेकिन हमारे बच्चे बिल्कुल भी भूले ना, क्योंकि सेकेंड राउंड उनके लिए आने वाला है। क्या शेड्यूल है सारी चीज़ों का, इस पे आज हम चर्चा करेंगे। तो बच्चों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मैक्सिमम लोगों को इसको शेयर कीजिए। तो बच्चों, आज हम किस पे बात करने वाले हैं? हम बात करने वाले हैं राउंड टू के शेड्यूल के बारे में, किस किस कोर्सेज के बारे में जो आयुष के कोर्सेज होते हैं, ठीक है। अब देखिए, जो टाइम शेड्यूल है ये आपको फर्स्ट राउंड के लिए हमने सबको डिटेल बता दिया था कि इसका रजिस्ट्रेशन कब होना था, ये सारा कुछ एक्चुअली खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे आज सेकेंड राउंड के बारे में जो कि आपका ये है, ठीक है। सो सेकेंड राउंड में अगर हम देखें तो फर्स्ट दिसंबर से आपका registration start होने वाला है। एक दिसंबर से आपका पाँच दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन और पेमेंट की फैसिलिटी आपकी स्टार्ट होने वाली है। समय का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, आपके सामने ये दिया हुआ है, इवन आप उसे वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सो, बच्चों, ये आपके रजिस्ट्रेशन एंड आपका पेमेंट वन दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है। अगर हम बात करते हैं choice filling and choice locking की, तो सेकेंड ऑफ दिसंबर से आपकी स्टार्ट होने वाली है choice locking and choice filling का ऑप्शन, ठीक है। चॉइस लॉकिंग आपका तीन बजे से ग्यारह पचपन तक होगा ऑन फिफ्थ दिसंबर तक। तो अपने समय को, अपने टाइम को अच्छे से ध्यान रखिएगा, बिकॉज आपको टाइम दिया गया है, इसका भी पूरा का पूरा अच्छा खासा दिन दिए गए हैं, ठीक है। फोर डेज देखिए नीचे लिखा है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं सीट अलॉटमेंट जो भी आपने लिया उसका कब, उसका प्रोसेसिंग कब होगा, तो वो प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट कब होगा, सिक्स टू सेवन दिसंबर होगा। इसका जो रिजल्ट है, पब्लिकेशन जो रिजल्ट आएगा आपका सेकेंड राउंड का, वो आएगा आपका आठ दिसंबर को आएगा। एंड रिपोर्टिंग जो होगी आपके अलॉटेड इंस्टीट्यूट में वो होगी nine to seventeen of December, ठीक है। तो नौ दिन का टाइम पीरियड दिया गया है आपके रिपोर्टिंग के लिए भी, ठीक। सो, अभी तक के ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग आपके पास ये एक वक्त दिए गए हैं, समय दिए गए हैं, टाइम पीरियड्स हैं जिनको आप ध्यान में अपना रखिएगा। And the very important thing कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है सेकेंड राउंड का वो एक दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है। तो जिन बच्चों को मौका फर्स्ट राउंड में नहीं मिल पाया था या जो अपग्रेडेशन कराना चाहते थे, ठीक है, उनके लिए ये मौका बहुत ही अच्छा बेहतर मौका मिल चुका है। तो बच्चों, अपनी सारी चीज़ें आप ध्यान से संभाल के रख लीजिए, बिकॉज आपका registration start होने वाला है, ठीक है। सो, इसी तरीके के अपडेट्स के लिए, इन्फॉर्मेशंस के लिए, काउंसलिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल पे लगातार बने रहिए। जल्दी ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Till then bye and take care of yourself.